Hello friend, welcome to the channel Solution. आज हम बात करने वाले हैं डिफरेंट Method of sterilization की। हमने देखा हुआ है कि sterilization होता क्या है। Sterilization एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम दिए गए object में से 100% माइक्रो ऑर्गेनिज्म को रिमूव करते हैं। ये एक एब्सोल्यूट प्रोसेस है। एब्सोल्यूट कहने का मतलब होता है कि या तो ये 100% कंसिडर किया जाएगा या तो 0% कंसिडर किया जाएगा। इसमें हम कभी भी सेमी स्टेरिलाइज जैसा वर्ड यूज नहीं कर सकते हैं। तो ये जो sterilization है वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपने object में से माइक्रोऑर्गेनिज्म को कंप्लीटली रिमूव कर सकें। बट बात यहाँ पे ये उठती है कि आप ऐसे कौन कौन से तरीके को फॉलो करेंगे, मेथड्स को फॉलो करेंगे जिनके अकॉर्डिंगली हम माइक्रोऑर्गेनिज्म से फ्री ऑफ object को अटेंड कर सकते हैं, object को हम पा सकते हैं जिसमें माइक्रोऑर्गेनिज्म ना हो। तो उसके मेनली दो मेथड कंसिडर किए गए हैं जो इंपॉर्टेंट हैं। वैसे तो एक दो मेथड और भी है, बट जो इंपॉर्टेंट है उनका कैटेगराइजेशन कुछ इस तरीके से है। पहला हम उसको क्लासीफाई करेंगे physical sterilization method के अंदर, दूसरा उसको हम क्लासीफाई करेंगे केमिकल Method of sterilization के अंदर। फिजिकल के अंदर और सब क्लासेस हैं जिसमें से सबसे पहला है आपका सनलाइट, दूसरा है आपका heat, तीसरा है आपका वाइब्रेशन, चौथा है रेडिएशन और फिर लास्ट है आपका filtration. इस filtration मेथड को हम कोल्ड sterilization भी कहते हैं क्योंकि इसमें heat का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता, इसी कारण से इसको कोल्ड बोलते हैं। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है और आपको ये चीज़ याद रहनी होनी चाहिए। अगर हम बात करते हैं फिजिकल के अंदर के एग्जाम्पल और उनके एक्सप्लेनेशन का, तो सबसे पहले आता है सनलाइट। बहुत पहले से ये चीज़ें यूज़ की जा रही हैं। जब किसी भी object को हमको लंबा पहुंचाना होता है, लंबा टिकाना होता है, तो हम उसको धूप में सुखाते हैं। तो सूर्य से आने वाली लाइट है, लाइट के साथ साथ आपको पता है कि इस लाइट में heat भी होता है और यूवी भी होते हैं। तो ये आपके object में से जो भी मॉइस्चर प्रेजेंट है, इन मॉइस्चर को इवेपोरेट करके हटा देते हैं। इसके कारण से आपका जो object है वो ड्राई हो जाता है। ड्राई object में as compare to wet object microorganism के ग्रोथ होने के चांसेस बहुत कम होते हैं, क्योंकि माइक्रोऑर्गेनिज्म को अच्छे से और प्रॉपर तरीके से ग्रो होने के लिए, मल्टीप्लिकेट करने के लिए मॉइस्चर का होना जरूरी है। सो अगर आपने उसको ड्राई कर दिया तो उसमें मॉइस्चर रहेगा नहीं, तो मॉइस्चर नहीं रहेगा तो जो bacteria ऑलरेडी प्रेजेंट है उनको सर्वाइवल करने का मौका नहीं मिलेगा। और अगर bacteria प्रेजेंट नहीं है तो अगर आपने पहले से उसमें से वाटर को रिमूव कर दिया तो बाहर से आने वाले माइक्रोऑर्गेनिज्म के लिए कोई यहाँ पे न्यूट्रिएंट या फिर एटमॉस्फेरिक सूटेबिलिटी नहीं मिलेगी, तो वो दोनों ही कंडीशन में पहले भी और बाद में सर्वाइव नहीं कर सकेंगे। इसीलिए हम लोग मैक्सिमम हर चीज़ों को सुखाते हैं, अपने घर के एग्जाम्पल से भी देख सकते हैं। दूसरा जो मेथड है हमारा वो है वाइडली यूज़ किया जाने वाला, जिसको हम लोग यूज़ करेंगे आगे के व्हाइट बोर्ड सेक्शन में भी, वह है आपका heat sterilization method under physical sterilization method. इसके अंदर के दो और सब क्लासेस हैं, बाइफर्गेशन है। पहला है आपका dry heat sterilization, दूसरा है आपका moist heat sterilization. Dry heat moist heat में आपका एक चीज तो कॉमन है, वह है heat का एप्लीकेशन, क्योंकि उसी का बाइफर्गेशन है।
अंतर क्या है, वो है एक ड्राई और दूसरा है मॉइस्ट। मॉइस्ट कहने का मतलब कॉमन सी बात है कि इसमें वाटर या वाटर के मॉलिक्यूल का इन्वॉल्वमेंट तो हो रहा होगा। तो जब दिए गए object में से अगर हम माइक्रोऑर्गेनिज्म को रिमूव करना चाहते हैं तो उसमें कहीं ना कहीं मॉइस्ट को यूज़ करेंगे ताकि उसको बॉइल्ड किया जा सके इतना प्रेशर के साथ कि वो उसके अंदर जो भी प्रोटीनस कंटेनिंग सब्सटेंस होंगे, माइक्रोऑर्गेनिज्म के सेल्स होंगे, उनका प्रोटीन कोएगुलेट हो जाए और वो उस प्रोटीन को अपनी ग्रोथ के लिए यूज़ ना कर पाएँ, जिससे फाइनली इनकी डेथ हो जाएगी। तो ये हमारा मॉइस्ट हीट होता है। चलिए अब हम उनके बेसिक पॉइंट को समझ लें। ड्राई हीट में हम मॉइस्चर का यूज़ नहीं करेंगे, इसको डायरेक्ट हीट अप्लाई करेंगे। और इसके अंदर के और एग्जाम्पल हैं, उनमें पहला है आपका रेड हीट। रेड हीट जैसा कि नाम से समझ में आ रहा है, एक ऐसा हीटिंग प्रोसेस है जहां पे हम object को तब तक गर्म करेंगे जब तक वो लाल कलर में कन्वर्ट नहीं हो जाता, क्योंकि जब चीज़ें बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती हैं तो वो रेड हो जाती हैं। इसी को कहते हैं हम रेड हॉट हीट, या इसे डायरेक्टली रेड हीट भी कहते हैं। अगर हम लोग मान के चलते हैं अपने इनोकुलेटिंग लूप को हमको स्टरलाइज करना है, तो हम इसे एक ऐसे स्पिरिट लैम्प के ऊपर तब तक रखेंगे जब तक ये जो आपका इनोकुलेटिंग लूप है वो रेड हॉट नहीं हो जाता। ये रहा हमारा इनोकुलेटिंग लूप, और इस इनोकुलेटिंग लूप को हम इसके फ्लेम के ऊपर रखेंगे ताकि ये जो इसका लूप है वायर का वो पूरी तरह से लाल हो जाए, तो इसे हम रेड हीट कहते हैं। दूसरा है फ्लेमिंग। फ्लेमिंग में हम इसको डायरेक्ट object को लाइट के या फिर इस हीट के प्रेजेंस में नहीं लाते हैं, लेकिन उसके चारों तरफ एक बाउंड्रीज क्रिएट करते हैं। सपोज ये हमारा object है, इस मीडिया प्लेट में हम कोई चीज़ इनोकुलेट करना चाहते हैं या फिर हम प्योर कल्चर के लिए इसकी तैयारी कर रहे हैं, तो हम इस प्लेट के चारों तरफ एक पर्टिकुलर डिस्टेंस के बाद स्पिरिट लैंप रखेंगे ताकि स्पिरिट लैम्प की जो लाइट निकल रही है, जो फ्लेम से निकलने वाली हीट है, वो इस तरीके से ऑरा बना ले कि इसके थ्रू, इस बैरियर के थ्रू बाहर से आने वाले bacteria, माइक्रोऑर्गेनिज्म अंदर पेनेट्रेट ना कर पाएं। केवल आपकी वो साइड खाली रहेगी जिस तरफ आप ऑपरेट कर रहे हो, इस तरह से। तो यहाँ पे हम उसको बोलते हैं फ्लेमिंग को यूज करते हुए sterilization करना। नेक्स्ट है आपका इंसिनरेशन, जहां पे हम दिए गए object को काफ़ी ज़्यादा भट्टी में गर्म करते हैं और उसको ऐश के फॉर्म में कन्वर्ट करके फिर फर्दर प्रोसेस करते हैं। Next one is hot air oven, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है under the sterilization, specifically under the physical and heat sterilization. Hot air oven as its name indicate एक ऐसा ओवन है, एक प्रकार से कह लीजिए एक बक्सा है, एक भट्टी है जिसके अंदर काफ़ी सारे कैबिनेट होते हैं और एक बाहर एक जैकेट होता है। इस कैबिनेट के अंदर हम अपने दिए गए object को जो कि हीट स्टेबल होते हैं वहां पे रखते हैं और इस मशीन को ऑन करते हैं, तो हीट जो है वो इस मशीन के चारों तरफ सर्कुलेट होते हैं और इस तरीके से जो आपका object है वो माइक्रोऑर्गेनिज्म से फ्री फॉर्म में आ जाता है। इसके बारे में हम आने वाले टॉपिक्स में डिटेल से देखेंगे। Next one is infrared. Infrared को हम यूज़ करके हीट जनरेट करते हैं और उसके थ्रू हम bacteria को या भी दिए गए object में से दूसरे तरीके के माइक्रोऑर्गेनिज्म को रिमूव करते हैं। Now let's talk about the moist heat, which is a more important, more powerful than the dry heat.
क्यों ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्यों ज़्यादा पावरफुल है, ये हमने बचपन में भी पढ़ा है। जब हम किसी भी object में हीट प्रोवाइड करते हैं और ये हीट अगर स्टीम के फॉर्म में हो तो स्टीम की जो काइनेटिक एनर्जी होती है वो ज़्यादा होती है। इसके कारण से जो स्टीम है वो आपके object के सेल में बड़ी ईजी से पेनिट्रेट करता है और पेनिट्रेट करने के बाद उसके अंदर प्रेजेंट प्रोटीन को प्रेसिपिटेट करके कोएगुलेट कर देते हैं। सो ये रहा हमारा moist heat sterilization. इस moist heat sterilization के अंदर के तीन सब क्लासेस हैं। पहला है आपका ऐसा जिसमें हम टेम्परेचर को 100 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे रखेंगे, दूसरा है एट 100 डिग्री सेंटीग्रेड और तीसरा है आपका अबव 100 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी कि 100 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे और up to 100 degree centigrade and above 100 degree centigrade. Next one is radiation method और इस रेडिएशन मेथड के अंदर दो सब टाइप हैं, नॉन आयोनाइजिंग रेडिएशन और दूसरा है आपका आयोनाइजिंग रेडिएशन। इन दोनों को यूज करके हम दिए गए object में से माइक्रोऑर्गेनिज्म को रिमूव करते हैं and this is also another good important method of sterilization, जिसमें हम किसी भी दिए गए object को बिना किसी फिजिकल हीट के कॉन्टेक्ट में लाए डीकंटामिनेट या स्टरलाइज कर सकते हैं। इसके और दो सब टाइप हैं आपके आयोनाइजेशन के। पहला है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, दूसरा है आपका particulate type of radiation. Now coming to the next one under the physical and final one, this is the filtration. इसमें हम दिए गए object को ऐसे मेम्ब्रेन से फिल्टर करते हैं जहां पे मेम्ब्रेन के अंदर जो पोर होते हैं, जो होल होते हैं, इनका साइज आपके दिए गए सैंपल में प्रेजेंट माइक्रो ऑर्गेनिज्म के साइज से बहुत छोटा होता है, जिसके कारण से माइक्रो ऑर्गेनिज्म इसके थ्रू नहीं हो पाते और वो फिल्टरेड पेपर पे ही अटक जाते हैं और आपके object में से हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म को फिल्टर आउट कर सकते हैं। इसको परफॉर्म करने के लिए कुछ बेसिक मैकेनिकल यूज मेथड करते हैं, जिनमें से पहला है आपका अर्थनवेयर, जमीनी चीजों को यूज करते हैं, एस्बेस्टोस को यूज करते हैं, सिंटर्ड ग्लास बीड को यूज करते हैं और मेम्ब्रेन फिल्टर आते हैं, इसको भी हम यूज करके आपके object को फिल्टर कर सकते हैं। Now let's talk about the chemical method of sterilization. ये जो केमिकल Method of sterilization है वो आज के डेट में एक प्रिफरेबल मेथड है sterilization को परफॉर्म करने का। इसके अंदर हम एजेंट जो यूज करते हैं उनको उनके स्टेट के अकॉर्डिंगली दो टाइप में बाइफर्गेट कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू their state. पहला है लिक्विड, दूसरा है आपका गैसेस। लिक्विड का यूज आज के डेट में हम बहुत ज्यादा ऑफनली कर रहे हैं due to pandemic situation. We are used to wash our hand with help of different ethanol, that is also called the sterilization agent, और we can say simply a sanitizer. So under this example of liquid there are following examples. First of all is alcohol, aldehyde, phenol, halogen, heavy metal, surface active agent also abbreviated as surfactant, and finally dyes. We use this chemical to get sterilized object and this is very used method nowadays. Next one is gases method of sterilization. इसके अंदर हम यूज करते हैं गैसेस को, जहां पे हम फॉर्मेल्डिहाइड को बहुत ज़्यादा यूज करते हैं और फॉर्मेल्डिहाइड को हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, इसका जो डेरिवेटिव है फॉर्मेलिन, इनको भी हम किसी भी दिए गए स्पेसिमन को प्रिजर्व करने के लिए करते हैं। Under the gases there is another example that is called ethylene oxide, another useful sterilizing agent, and next one is plasma. तो अभी की वीडियो में हमने ये चीज़ देखी साफ साफ कि जो Method of sterilization है इसमें फिजिकल मेथड और केमिकल मेथड का बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट है और उसके अंदर भी बाइफर्केशन करेंगे तो जो फिजिकल मेथड है वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होते हैं, काफ़ी ज़्यादा वैरायटीज़ के इसमें होते हैं। तो so much for watching this video. नमस्कार, please do take care of yourself.